राई अब रूप करते खबरों के ओधेश के वरधान मंत्री नदिन्र मोदी द्वारा पांच जून को विश्व पर्यावरन दिवस के रूप में एक पीड मा के नाम अभ्यान की शुआत की गई जिसके तहित रक्षा मंत्राले सुक्षिता दिवस पर देश में 15 लाख पौध ही लगाए गए इसके साथ ही उन्होंने देश समेत विश्व के सभी से अपनी मा के सम्मार में एक पीड लगाने के आगरे किया इसी क्रब में बालाखाट में गोंदिया तक हाईवे बनाने पहुची कालुवाला कंस्ट्रक्शन कंपनी द्वारा एक पीड मा के नाम अभ्य के तहट अपनी ओर से 5000 पोधे लगाने का कार्य 30 जुलाई से प्रारम किया क्या है जिसमें सरकार की ओर से लगने वाले पेंड पोधों के अलावा उन्होंने प्रधान मंत्री मोधी जी के चलाए अभ्यान से प्रेरित होकर अपने खर्ज पर एक और से बाला घाट गोधिया मार्ग पर व्रचारोपन करने का कार्य प्रारम किया कारग्रम में मुखरूब से SDM, तहसलदार, माइनिंग ओफिसर और NHAI की ओर से राम सिंग राजपूत शामिल रहे जिन्होंने कमपणी के इस ज्जन कल्यान कारी अभ्यान में अपना सहयोग देती हुए अपनी माता के सम में एक प्रेंट लगाकर से भागिता दर्ज कराई है। इस बार हमारी द्वारा संचाल इस सभी प्रोजेक्ट में हम मोदी जी के अभ्यान से प्रेडित होकर अपनी ओर से पेंड पौधे लगाने का कारी करते आ रही है। प्रोजेक्ट मेंनेजर मंजीस सिंग ने जानकारी देते हुए बताए कि बालाघाट गोधिया मार्ग पर बंढ़े हाइवे के बारे में जानकारी देते हुए कहा। जिसकी लागत लगभग 550 करोड रुपे है जो की बालाघाट से होते वे गोधिया तक जाएगा। जिसकी लंबाई लगभग 42 किलो मीटर होगी साथी जनवरी 2024 से यह कार्य फ्रारंब किया गया है और जनवरी 2026 तक इसे पूरे किये जाने का लक्ष सरकार द्वारा दिया गया है। परन्तु हमारा खुद का लक्ष से मिड 2025 तक कम्प्लीट करने का रखा गया है।